मरहूम जुनैद व नासिर के कातिलों को पकड़वाने के लिए वह और उनका परिवार लगातार प्रयासरत है। चौधरी जाकिर हुसैन ने कहा कि फेक फोटोज व झूठी वीडियो वायरल कर माहौल खराब करने वालों के खिलाफ देंगे पुलिस में शिकायत। आपको बता दें कि चौधरी जाकिर हुसैन के साथ आरोपी मोनू मानेसर का फोटो वीडियो वायरल किया जा रहा है। वहीं चौधरी जाकिर हुसैन ने कहा कि इतिहास इस बात का गवाह है कि गलत, भड़काऊ व फेक प्रचार करने वालों ने कभी मेवात के लोगों के लिए कोई योगदान नहीं दिया, सिवाय माहौल खराब करने और मुद्दों को भटकाने के। बता दें कि आज भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष एवं हरियाणा वक्फ बोर्ड के प्रशासक चौधरी जाकिर हुसैन ने कहा कि मरहूम जुनैद व नासिर निवासी ghatmika की दर्दनाक मौत पर दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने के लिए वे व उनका परिवार शुरू से ही लगातार प्रयासरत है। उन्होंने कहा कि माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल से भी इस मामले को विस्तार पूर्वक बताया, जिस पर मुख्यमंत्री ने जुनैद व नासिर के परिवारों के प्रति हमदर्दी जताई है और आश्वासन दिया है कि दोषियों को पकड़वाने व सजा दिलवाने में हरियाणा सरकार व हरियाणा पुलिस द्वारा पूरी मदद की जाएगी। चौधरी जाकिर हुसैन ने कहा है कि उनकी छोटी बहन मंत्री जाहिदा खान व उनके छोटे भाई चौधरी फजल हुसैन भी पहले दिन से ही इस मामले में दोषियों को सजा दिलाने के लिए लगातार प्रयासरत हैं। चौधरी जाकिर हुसैन ने कहा है कि कुछ लोगों द्वारा फेक गलत वीडियोज व फोटोज किसी व्यक्ति जिसका इस प्रकरण में मुख्य अपराधी के तौर पर नाम लिया जा रहा है, उसके साथ सोशल मीडिया पर वायरल किया जा रहा है, यह बहुत ही गलत है। ऐसे लोगों के खिलाफ वो जल्दी ही पुलिस में शिकायत देंगे। असली और बनाया हुआ फोटो फेक संकलन है। ये सबूत है कि इस तरह के झूठे फोटो और वीडियो उन्हें और उनके परिवार को बदनाम करने के लिए अक्सर डाले जाते हैं तथा ये गैरकानूनी हरकत दूसरे नेताओं के साथ भी की जाती है, जो कि घोर निंदनीय अपराध है। उन्होंने कहा है कि उनके परिवार ने हमेशा जब भी मेवात क्षेत्र की छत्तीस बरादरी पर कोई मुसीबत व परेशानी आई तो सबसे पहले हर मामले में आगे बढ़ चढ़कर भाग लिया और सबसे आगे खड़े रहे हैं। जो गलत व भ्रामक प्रचार कर रहे हैं, उन्होंने कभी मेवात क्षेत्र के लोगों के लिए कभी अपना योगदान नहीं दिया। चौधरी जाकिर हुसैन ने कहा है कि कुछ प्रयास व कोशिशें सार्वजनिक नहीं की जाती, हर बात का दिखावा करना ठीक नहीं है। इसलिए सभी से अपील है कि मरहूम जुनैद व मरहूम नासिर के परिवारों को इंसाफ दिलाने के लिए प्रयास करें, न कि एक दूसरे पर कीचड़ उछालने में अपना समय बर्बाद करें। आपको बता दें कि ghatmika हत्याकांड के आरोपी मोनू मानेसर के साथ चौधरी जाकिर हुसैन का फोटो सोशल मीडिया पर वायरल किया जा रहा है, जिसको लेकर मीडिया के सामने चौधरी जाकिर हुसैन ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। चौधरी जाकिर हुसैन ने क्या कहा है, आप खुद ही सुन लीजिएगा। मैं लियाकत अली पत्रकार, आप देख रहे हैं MEWAT CITY NEWS।
हमारा पूरा परिवार हरियाणा से लेकर राजस्थान तक मरहूम जुनैद और नासिर के परिवार के साथ खड़ा है। और चाहे मेरी बात हो, चाहे छोटी बहन मंत्री जाहिदा की बात हो, चाहे छोटे भाई फजल की बात हो, हमारा सबका ये प्रयास है कि जुनैद और नासिर के कातिल जल्द से जल्द पकड़े जाएं और उनको सख्त से सख्त सज़ा मिले। और इसके लिए जैसे ही ये घटना हुई तो फ़ौरन मैंने हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी को इसके बारे में बताया और उन्होंने जुनैद और नासिर के परिवार के प्रति अपनी हमदर्दी जताई और ये आश्वासन दिया कि, कि अपराधियों को सज़ा दिलाने में हरियाणा सरकार और हरियाणा पुलिस पूरा इसमें प्रयास करेगी। और बहन जाहिदा भी राजस्थान में पूरा इसका प्रयास कर रही हैं, क्योंकि हमारे परिवार का इतिहास है कि मेवात की छत्तीस बिरादरी पे जब भी कोई विपत्ति आई है या जब भी कोई इस तरह की दुर्घटना हुई है तो हमेशा आगे बढ़ चढ़ के उसको संभालने की बात की है, चाहे कोई भी बात रही हो, चाहे आज़ादी से पहले की बात हो, चाहे आज़ादी के बाद की बात हो, क्योंकि हमारे नज़दीक मेवात की छत्तीस बिरादरी की लड़ाई लड़ने का किसी भी राजनीतिक बात से ऊपर उठ के उसका महत्व हमने हमेशा समझा है। और आज लोग तरह तरह की वीडियो डालकर, सोशल मीडिया का दुरुपयोग कर कर हमारे बारे में जिस तरह की चीज़ें चला रहे हैं उनकी मैं कड़ी निंदा करता हूं और जो कि एक बहुत गलत बात है। और उनके खिलाफ मैं हरियाणा पुलिस में इस बात की कंप्लेंट डालने वाला हूं, जिसके लिए मैंने वकीलों से राय ले रहा हूं, क्योंकि झूठी सोशल मीडिया के ऊपर चलाना, प्रचार करना एक अपराध है। आज भी सोशल मीडिया पे एक फ़ोटो डाली हुई है कि जिसमें मेरी फ़ोटो एडिट करके, जो साफ दिख रहा है, सब लोग देख रहे हैं, सोशल मीडिया पे पोस्ट की है किसी व्यक्ति के साथ जो इस दर्दनाक कत्ल में जिसका नाम अपराधी के तौर पे लिया जा रहा है। तो ऐसी ऐसी बात की मैं निंदा करता हूं और हमारी तरफ से ये प्रयास भी है और शुरू से मांग है कि इस, इस दर्दनाक कत्ल के अपराधी पकड़े जाएं और ऐसी घटनाओं के ऊपर रोक लगे।
और ऐसी चीज़ें हमने कभी भी सस्ती लोकप्रियता हासिल करने के लिए कभी इनका इस्तेमाल नहीं किया। इसीलिए हमने अपने प्रयासों को जारी रखा है, क्योंकि बहुत सी चीज़ें खुल के बात सामने करने की नहीं होती, बल्कि उनको अमली जामा पहनाने की होती है। जिस प्रयास में हम लगे हैं कि नासिर और जुनैद के हत्यारे जल्द पकड़े जाएंगे, ऐसी इंशाअल्लाह हमें उम्मीद।